आमतोर पर मतदान के बीच अगर EVM में कोई गड़बडी हो जाए तो आरोप चुनाव आयोग, चुनाव करा रहे अधिकारियों या राजनीतिक दलों पर लगते हैं। लेकिन यूपी में चौथेव चरण की वोटिंग के दोरान एक ऐसा वाकिया सामने आया जब आरोप मतदान करने वाले पर लगा। लोगों को घंटो लाइन में खड़े रहना पड़ा। इस मामले को लेकर पूर्व विधायक और लखीमपूर सीट से समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी उतकर्ष वर्मा ने आज तक से बाचीत में कहा कि किसी ने शरारत करके पहले वाले नमबर यानि साइकल के बटन पर फेवी क्विक डाल दिया जिसके कारण बटन ही नहीं दपा रहा था इस मामले में CCTV फुटेज देखकर आरोपी के खिलाप कारवाई करनी चाहिए इस मामले में पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है बता दें लखीमपूर खीरी वही जिला है जहां पिछले साल तिकुनिया आठ सीटों पलिया, निघासन, गोला गोरकनात, श्रीनगर, धौरहरा, लखीमपूर, कस्ता और मुहमदी पर भाजपा को जीत मिली थी लेकिन इस बार तिकुनिया में किसानू की हत्या एक बड़ा मुद्दा बना हुआ है इस मामले में हाल ही में आशीश मिश्रा को जमान का मतदान हो गया है, इस दौर में लखीमपूर खीरी के अलावा पीली भीत, सीतापूर, हर्दोई, उन्नाओ, लखनओ, राय बरेली, बांदा और फतेपूर में मतदान हुआ, आपके लिए एक खबर लिखी है धीरज मिश्रा ने, मैं हूँ हिमान शुप, देखते रहे है दी ललन टॉप, शुक्रियाद आईए ललन टॉप की वीडियो सबसे पहले, पेजबुक और यूट्यूब से भी पहले, खबरे और वीडियो का आपको मिलेगा नोटिफिकेशन, बड़ी खबर हो, या फिर हो, किस से, सब आपके फेवरिट सेक्शन, आपको हैं बताने, इतना ही नहीं, क्रिकेट मैज का स स्कॉर और अलाके में मौसम का जोर भी जानिये, आज ही गूगल पे स्टोर पर जाईए और दीललन टॉप एप इंस्टॉल कीजिए